नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन DSSSB PGT 2020 इतिहास और चैप्टर का नाम है वैदिक सभ्यता और ये पार्ट ए है। इसमें तीन पार्ट होगा, ए बी सी। तो ये पार्ट है और ये भाग पांच है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित में से वैदिक साहित्य में कौन सम्मिलित नहीं है? तो वैदिक साहित्य में कौन सम्मिलित नहीं है? तो इसका आंसर होगा बी, स्मृतियां। स्मृतियां वैदिक साहित्य में नहीं आती हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित में से कौन वेदांग का हिस्सा नहीं है? कौन वेदांग का हिस्सा नहीं है? तो इसका आंसर होगा डी, आगम। आगम जो है वेदांग का हिस्सा नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर तीन है, ऋग्वैदिक काल में कोई नियमित भूमि कर नहीं था क्योंकि, क्यों नहीं था? इसका आंसर होगा सी, यानी राजा को भूमि का मालिक नहीं समझा जाता था। क्वेश्चन नंबर चार है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को सुमेलित कीजिए और उसके नीचे दिए गए कोट से सही उत्तर चुनिए। तो एक तरफ दिया है ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। तो इसमें कौन से क्या सम्मिलित है, इसको सम्मिलित करना है। यानी ऋग्वेद को ऐतरेय ब्राह्मण, यानी ए कहा जाएगा आपका थ्री, ऋग्वेद ऐतरेय ब्राह्मण से संबंधित है। और सामवेद आपका हो जाएगा ये पंचविश ब्राह्मण, यहां से आ जाएगा सामवेद पंचविश ब्राह्मण, यानी ए का थ्री बी का फोर, ए का थ्री बी का फोर, यानी इसका आंसर सी सही है, सी सही है। यजुर्वेद हो जाएगा शतपथ ब्राह्मण और अथर्ववेद हो जाएगा गोपथ ब्राह्मण। इस प्रकार ये सुमेलित है।
क्वेश्चन नंबर पांच है, ऋग्वेद में किस नदी को अम्बितमे, नदीतमे, देवीतमे कहा गया है? तो ये कहा गया है सरस्वती नदी को। आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर छह है, निम्नलिखित में से किसे निरक्त का प्रणेता कहा गया है? निरक्त का प्रणेता, तो ये कहा गया है, आंसर होगा बी, यास्क को। क्वेश्चन नंबर सात है, सर्वप्रथम किसे सुझाव या किसने सुझाव दिया कि संस्कृत, लैटिन तथा ग्रीन का ही एक भाषा के परिवार से संबंधित है? तो ये कहा था सर्वप्रथम सर विलियम जोन्स ने। क्वेश्चन नंबर आठ है, नारायण के साथ विष्णु के तादात्म्य का प्राचीनतम उल्लेख प्राप्त होता है। तो प्राचीनतम उल्लेख कैसे प्राप्त होता है? ये प्राप्त होता है तैत्तिरीय आरण्यक से। क्वेश्चन नंबर नौ है, उत्तर वैदिक काल में पालागल से तात्पर्य था। उत्तर वैदिक काल में पालागल से क्या तात्पर्य था? तो उत्तर वैदिक काल में पालाकल यानी इसको कहा जाता था संदेश वाहक को। क्वेश्चन नंबर दस है, सप्तपदी का सही अर्थ क्या है? सप्तपदी का सही अर्थ क्या है? इसका आंसर होगा बी, सात प्रतिज्ञा या वचन निभाना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सर्वप्रथम किस ग्रंथ में हिरण्यकार्य शब्द मिलता है? हिरण्यकार्य शब्द, इसका आंसर होगा सी, यजुर्वेद में। हिरण्यकार्य शब्द जो स्वेच्छा से जो राजा को दिया जाता था कर, उसी को हिरण्यकार्य शब्द कहा जाता था। ये कर है एक प्रकार का। क्वेश्चन नंबर बारह है, प्राचीन भारत में जो विधवा पुनर्विवाह कर लेती थी उसे कहा जाता था? तो उसे कहा जाता था पुनर्भू, पुनर्भू। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से जिस वेद की रचना गद्य एवं पद दोनों में की गई है उसका नाम है? तो उसका नाम है, गद्य और पद दोनों में की गई है तो उसका नाम है यजुर्वेद। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ भारतीय गणित का प्राचीनतम साक्ष्य है? निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ भारतीय गणित का प्राचीनतम साक्ष्य है? तो ये ग्रंथ का नाम है शुल्व सूत्र, शुल्व सूत्र। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित में से कौन वैदिक देवता नहीं है? कौन वैदिक देवता नहीं है? तो इसमें जो है क्वेश्चन कुछ कंफ्यूज वाला है। वैदिक देवता तो लगभग सब थे इसमें।
विष्णु भी थे, इंद्र भी थे। तो यहाँ नहीं वाला गलत काट देंगे तो इसमें सभी हो जाएगा, वैदिक देवता सब थे इसमें। क्वेश्चन नंबर सोलह है, वैदिक कालीन देवताओं की संख्या थी। वैदिक कालीन देवताओं की संख्या कितनी थी? तो इसका आंसर होगा सी, तैंतीस। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, इनमें से कौन पूर्व वैदिक देवता सूर्य थे? पूर्व वैदिक देवता सूर्य नहीं थे, सूर्य देवता नहीं थे, ये थे विश्वकर्मा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है सुमेलित करने के लिए, चलिए इसको सुमेलित करते हैं। यजुर ऋग्वेद होता से यजुर्वेद अध्वर्यु, सामवेद उद्गाता, अथर्ववेद ब्राह्मण, ये इसका क्रम से सुमेलित है, इसका आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, युद्ध का प्रारंभ मनुष्यों के मस्तिष्क में होता है, किस ग्रंथ में उल्लेखित है? तो ये है अथर्ववेद में। क्वेश्चन नंबर बीस है, वेदों के काव्यात्मक हिस्से को कहा जाता है, वेदों के काव्यात्मक हिस्से को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है संहिता। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, वेदों को कहा जाता है, वेदों को क्या कहा जाता है? ध्वनि उच्चारण, वेदों को ध्वनि उच्चारण कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, वेदों को कहा जाता है, वेदों को कहा जाता है श्रुति। क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्नलिखित में से कौन से ग्रंथ वेदों या श्रुतियों का अंग नहीं थे? तो ये थे पुराण। आंसर हो जाएगा डी, पुराण। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, युद्ध के लिए ऋग्वेद में किस शब्द का प्रयोग हुआ है? तो ये प्रयोग हुआ है गविष्टि का। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, वैदिक काल में किस पशु को अघन्या माना गया है? तो अघन्या का अर्थ होगा है न मारने योग्य या न मारे जाने योग्य, अघन्या का अर्थ होता है, तो वह थी गाय। आंसर होगा सी, गाय। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, सोलह संस्कारों में उपनयन संस्कार किस क्रम पर है? उपनयन संस्कार किस क्रम पर है? तो आंसर होगा ये ए, ग्यारहवां क्रम पर। देखिए सोलह संस्कार थे, इसमें ग्यारहवां क्रम पर था उपनयन संस्कार। इसके अलावा इसमें देखेंगे पहला था गर्भाधान, दूसरा पुष्पन, तीसरा सीमंतयन, चौथा जातकर, पांचवा नामकरण, छठवां निष्क्रमण, सातवां अन्न प्रकाशन और आठवां चूड़ाकरण, नौवां कर्णवेधन, दसवां विद्यारंभ और ग्यारहवां था उपनयन।
बारहवां इसके बाद आएगा वेदारंभ, तेरहवां आएगा केशांत, चौदहवां आएगा समावर्तन, पंद्रहवां विवाह और सोलहवां अंत्येष्टि। तो ये सोलह संस्कार थे जिसमें ग्यारहवां उपनयन आता है ग्यारहवां क्रम पर। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, कौन शिक्षा से संबंधित नहीं है? तो ये है सीमोनंतयन। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, वैदिक युग में कौन सी सामाजिक कुप्रथा प्रचलित नहीं थी? कौन सी कुप्रथा सम्मिलित नहीं थी? इसका आंसर हो जाएगा पर्दा प्रथा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, ऋग्वैदिक काल में निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा प्रचलित नहीं थी? तो ये बाल विवाह प्रचलित नहीं थी। क्वेश्चन नंबर तीस है, निम्नलिखित में से इंद्र को ऋग्वेद में किस नाम से पुकारा गया है? तो इंद्र को ऋग्वेद में पुरंदर के नाम से पुकारा गया है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, ऋग्वेद में घोड़े का कितनी बार उल्लेख हुआ है? तो ऋग्वेद में घोड़े का दो सौ छप्पन बार उल्लेख किया गया है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, अद्वैत काल की अनुभूति किस काल में हुई? तो ये हुई थी उत्तर वैदिक काल में। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, भारतीय संस्कृति की आधारशिला क्या है? भारतीय संस्कृति की आधारशिला क्या है? तो भारतीय संस्कृति की आधारशिला होगा answer D, Rigveda. Question number चौंतीस है, समुद्र पर्यंत पृथ्वी के शासक को एकराट कहा गया है। एकराट कहा गया है तो इसका आंसर होगा बी, ऐतरेय ब्राह्मण में। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, रामायण और महाभारत उल्लेखित स्थलों की पुरातात्विक पहचान की गई है। तो ये पहचान की गई है बीबी लाल द्वारा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, महाभारत में उल्लेखित कुछ स्थलों का पुरातात्विक स्थलों से समीकरण किसने किया था? तो ये समीकरण किया था बीवी लाल ने। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, बोगाज कोई अभिलेख मिला है? तो बोगाज कोई अभिलेख कहाँ से मिला है? तो ये मिला है तुर्की में। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए, और इसका भी अगला पार्ट होगा वैदिक सभ्यता से या वैदिक काल से जो भी होगा। तो ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।